प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जैसे अपने व्यक्तित्व के अनुरूप पांच साल देशित में काम किया है वैसे ही मोदी अब भी देश्वासियों से जादा से जादा वोट करने की अपील कर रहे हैं मोदी अपनी सकोशिश में कोई कमी नहीं छोड़ना चाते इसलिए उन्होंने अब सोशल नेटवरकिंग साइट प्विटर का सहारा लिया है मोदी पहले भी अपील कई बड़े दिगजों को कर चुके हैं अब मोदी ने ये अपील की है इंडियन टीम के कैप्टन विराट कोहली से मोदी ने कोहली को कहा है कि वो आम जनता को जादा से जादा वोटिंग के लिए प्रेरित करें जैसा कि मोदी को आदत है हमेशा कुछ नया और अलग करने की वैसा ही अपने व्यक्तित्व के अनुरूप प्रधानमंत्री मोदी ने एक नई पहल की है वोटरों को जागरूग करने की मोदी ने अब एक नया हदकंडा अपनाया है वोटरों को जागरूग करने का मोधी ने फिल्म स्टार्स, सिंगर और खिलाडियों के जरिये वोटरों को जागरूग करने की एक नई पहल की है मोधी चाहते हैं कि ये बड़े दिगज वोटरों को प्रेरित करे और जागरूग करे ताकि वो बूत पर पहुँच कर जादा से जादा वोट डाल सके और देश को सबसे बड़ा लोकतंत्र बना सके प्रदान मंत्री ने बुद्वार सुभा अपने ओफिशल ट्विटर अकाउंट से एक के बाद एक लगातार कई ट्वीट किये उन्होंने फिल्मी सितारों, सामाजिक कारेकरताओं के अलावा खेल जगत की तमाम बड़ी हस्तियों से निवेदन किया है कि वो लोगों को उनके मताधिकार के बारे में जागरूग करे खेल जगत के जितने भी जिम्मेदार खिलाडी हैं, मोदी ने सभी को ट्वीट के जरिये वोटरों को प्रेरित करने को कहा है प्रदान मंत्री ने विरात और धोनी से कहा है कि दियर धोनी विरात और रोहित, we are always setting outstanding records on the cricketing field but this time do inspire the 130 crore people of India to set a new record of high voter turnout in upcoming elections when this happens, democracy will be the winner मोदी ने अनिल कुम्ले, वीवियस लक्ष्मन और विरेंद सेहवा को भी Twitter पर tag करके लिखा है कि इससे पहले प्रदान मंत्री मोदी, महान क्रिकेटर सचिन तंदूलकर से लोगों को मद्दान के प्रती जागरूख करने की अपील कर चुके है और इसके अलावा मोदी भारतिय रेसलर, गीता फोगाट, शटलर, पीवी सिंधू, साइना नहवाल और किदामभी श्रीकांत से भी लोगों में मद्दान के प्रती जागरूख करने की गुजारिश की है अब देखना यह है कि प्रदान मंत्री मोदी की ये पुर्जोर कोशिश कितना रंग लाती है और देश की जनता इस बात से मद्दान के प्रती कितना जागरूख होती है